मित्रों, दिल्ली विधान सभा के चुनाव में आप आदमी पार्टी की एतिहासिक जीत हुई है इस जीत के उपर हम आदमी पार्टी को अपनी पूरी शुब कामनाई देते हैं उनके नेता श्री अर्विंद केजरिवाल ताभिरंदन और हमारी बधाई दिल्ली के मुख्य मंत्री के रूप में वो अब अपने वादों के अनुसार साशन दे जो उन्होंने वादे किये हैं उनको पूरा करें दिल्ली के लोगों को गुड गवर्निस दे बारा सरकार की ओर से दिल्ली की जनता और दिल्ली के विकास के लिए जो कुछ भी सहयोग करना होगा वो केंद्र सरकार सदैव करेगी मैंने दिल्ली की सरकार बिना किसी राजितिक विभेद के देश के सारे प्रदेशों के विकास के बात करती है और वही सिध्धान्त दिल्ली के बारे में भी लागू होगा ये हम मिशित रूप से स्पष्ट करना चाहते हैं जहां एक और पिछले लोकसभा के चुनाओं में हमारी एतिहास एक विजए हुई थी देश में उसके बाद महराष्टर में हरियाना में जम्मु कश्मीर में और धर्खंड में महा की जनता ने हमारे आगरह पर भारती जनता पार्टी और नरिंद मुझी जी के साथ चलने का निरने किया हमने यहाँ भी वह अपील की थी कि देश दिली के लोग भाजपा के साथ चलें दिली के लोगों ने लोकसभा के लिए भाजपा और नरिंद मुझी जी के साथ चलना पसंद किया लेकिन विधान सभा के लिए वो अर्विंद केजरिवाल जी के साथ चलने के लिए तयार दिखे है हम दिल्ली की जन्ता के इसमत का आदर करते है और उसका सम्मान करते है हमारी बहुत ही जबरदस्त हार भी हुई है अपनी उस हार को भी हम बहुत विनम्रता से स्विकार करते हैं हमें इसके कार्णों में गंभीता से जाना पड़ेगा शायद दिल्ली की जनता के मूड को भापने में हमसे कुछ कम्जोरिया हुई है उसके बारे में हमें इमांदारी से सोचना पड़ेगा ये ठीक है कि 2013 के विधान सभा के चुनाओ के तुल्ला में अगर दिल्ली में भाजपा के वोट परसिंटेज को देखा जाए तो बहुत ही थोड़ी कमी आई है लेकिन हमारी हार तो हार है और उसे हम बहुत ही विनम्रता के साथ बिकार करते हैं पार्टी इस हार के बारे में विस्तार से इसकी परक करेगी इसकी समिक्षा करेगी लेकिन बीजेपी के अंदर हमारे कार्यकरताओं की हमारी पार्टी की तमाम विरोधी परिस्टियों के बावजूद दुबारा खड़े होने की हम्मत रहती है और मुझे पूरा विश्वास है कि दिल्ली के हमारे कार्यकरता यहां कि जन्ता के विश्वास को प्राप्ट करने में सफल होंगे हम एक सार्थक विपक्ष की भूमी का निभाएंगे दिल्ली जहां सरकार को सहयोग दने की अपिक्षा होगी दिल्ली की भाजपा देगी जहां सरकार का विरोध करने का विश्वास होगी पुरा विरोध भी करेगी दिल्ली में कॉंग्रेस का साशन पंदरा साल रहा है और पंदरा साल के साशन के बाद कॉंग्रेस पार्टी को एक भी सीट नहीं आना और उनके वोट का 15, 16 परसंट, 18 परसंट खिसक कर आम आदमी के साथ ख़़ा होना ये शाथ कॉंग्रेस के लिए बहुत चिंता का विशा है कॉंग्रेस को अपनी बाद स्वयम सोचनी है लेकिन कॉंग्रेस पार्टी देश की सबसे पुरानी पार्टी है वो कितना सोचेंगे जिए मैं उनके विवेक पर छोड़ता हूँ यहां तक हमारी पार्टी का सवाल है हमारी समिक्षा इमानदारी से होगी और इस परिसिती का निराकरण के लिए जो भी उचित होगा पार्टी अवश्यक अदम उठाएगी इस्ञाम जिंदाबाद इस्लाम जिंदाबाद इस्ञाम जिंदाबाद आ이랑वाज त्क भार से अदैसागी वोगा है